और अंदर क्या क्या चीज़ें हैं वो दिखाएंगे, देखिएगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बनारस शहर यूं ही थोड़े से मंदिरों का शहर कहते हैं, आखिर कुछ तो खुशबू है, कुछ तो बात है बनारस में। हम आ चुके हैं गेट पे बिल्कुल, और अब चलेंगे, पहले हम टिकट लेंगे। ये देखिए इसका गेट है, गेट का मुख्य द्वार। चलिए टिकट लेते हैं, लेना है वहाँ से टिकट लेंगे। अच्छा ठीक है, तो टिकट यहाँ से लेंगे हम। ये गेट है, आपको टिकट ऑनलाइन बुक करनी है और यहाँ पे स्कैन होगा, ये टिकट स्कैन करके आपको भेजेंगे। और ये मेन गेट है, मेन गेट से घुसते ही देखिए ये सुविधाएं हैं, पढ़ लीजिए आप एक बार। ये सारनाथ के बारे में लिखा है, आप इसको पढ़िए। और हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों भाषा में है तो दोनों के लिए आसान है। और ये I think Japanese है या तो चाइनीज़ होगी, जापानीज़ होने की ज़्यादा पॉसिबिलिटी मुझे लग रही है। और ये है I think Telugu Malayalam कुछ ना है। इसके अंदर जाना अलाउ नहीं है तो आपको वीडियो बाहर से ही देखने को मिलेगा। और अब हम चलिए अपनी यात्रा शुरू करते हैं और घूम घूम के सब कुछ दिखाएंगे आपको क्या कुछ है इसके अंदर। देखिए ये ऐसा कहा जा रहा है कि यहाँ पे जो मूर्तियाँ थी, इन मूर्तियों को यहाँ से हटा के जो संग्रहालय है वहाँ रखा गया है। तो संग्रहालय भी जाएंगे, लेकिन अभी मैंने गेट पे पूछा तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे मोबाइल फ़ोन या कैमरा अलाउ नहीं है। देखते हैं अंदर होगा, अगर अंदर होगा तो ज़रूर दिखाएंगे आपको। ये देखिए वो देख रहे हैं आप, बौद्ध स्तूप वही है, वो बौद्ध स्तूप है आपको दिख रहा है। और वो 11वें तीर्थंकर का मंदिर है वो देखिए जो गोल्डन में आप देख पा रहे हैं वो है। और देखिए यहाँ पे भी कुछ महिलाएं काम कर रही हैं, I think कुछ कंस्ट्रक्शन को मेंटेन किया जा रहा है।
ये वाला तो सर हिंदू, वो जैसे है ना वो।
और एक टेंपल आप वो देख पा रहे होंगे, वो टेंपल, वो जो टेंपल देख पा रहे हैं अभी हम वहीं से आए हैं जस्ट, ठीक है। तो वो भी भगवान बुद्ध का ही मंदिर है। चलिए पहले इधर देखते हैं क्या कुछ है। देखिए इतना कुछ है यहाँ पे देखने के लिए। और यहाँ पे कुछ हमको लग रहा है कुछ मूर्ति जैसा रहा होगा, इसको हटाया गया है, जो आप शीशे के अंदर देख पा रहे हैं। कुछ इसके नोट्स भी लगे हुए हैं, वो भी दिखाएंगे आपको। पहले ये है इंग्लिश के notes, Ashok Vihar for the information kindly scan. जानकारी के लिए आप इसको स्कैन कर सकते हैं, इसके बारे में पढ़ना चाह रहे हैं तो। और ये जो बच्चे देख नहीं सकते या जो व्यक्ति देख नहीं सकते उनके लिए है, इसको छू के वो शब्दों को पहचान सकते हैं। और ये है इंग्लिश भाषा में अशोका पिलर का, और ये है हिंदी भाषा में, इसको आप पढ़ सकते हैं। 272 से 232 ईसा पूर्व द्वारा लगाए गए 15.25 मीटर ऊंचे एकाश्मक स्तंभ के टुकड़े हैं। ये जो आपके सामने हैं, ये जो आपके सामने टुकड़े हैं, ये 272 से 232 जैसा कि इसमें लिखा हुआ है। इनको शीशों से कवर कर किया गया है चारों तरफ से। इनको हम आपको ऊपर से दिखाते हैं, देखिए। देखिए इंस्ट्रक्शंस हैं इसमें, यहाँ पे बैठना और चलना मना है उत्खनन जगहों पे। तो जी, तो हम इधर चल रहे हैं बाहर बाहर, कई सारे बोर्ड्स और नोटिस। देखिए ये एकाश्मक वेदिका चुनार के बलुए प्रस्तर से बनी तथा मौर्यकालीन विशिष्ट चमक से युक्त यह एकाश्मिक वेदिका ऑपरेट महोदय के सन। देखिए ये चीज़ें आप पढ़िए, और ये वो चीज़ ये है।
देखिए एक आश्रमिक वेदिका ये है, I think. इधर कुछ ना कुछ तो बनाया जा रहा है, कुछ ना कुछ तो काम चल रहा है कंस्ट्रक्शन का। और अब हम इधर चलेंगे। क्या है यहाँ पे कुछ नोट लगा हुआ है, इसमें भी देखते हैं कुछ ना कुछ तो लिखा हुआ है। धर्मराज का स्तूप, धर्मराज का स्तूप है। और यहाँ भी QR code लगा हुआ है। अगर आपको इसके बारे में पढ़ना है तो इसको आप स्कैन करिए और इसके बारे में आपको जानकारी आपके मोबाइल फ़ोन पे तुरंत मिलेगी। और ये है डस्टबिन, जिसे कूड़ेदान कहते हैं। तो अगर आप अपने साथ कुछ पानी की बोतल या कुछ ऐसा है तो गीला कचरा यहाँ डालिए और सूखा वहाँ डालिए। ये फुलवारी है छोटी सी। और ये है फाइनली व्यू। आप यहाँ पे लोकल गाइड भी ले सकते हैं, वो देख रहे हैं वो गाइड हैं आगे आगे जो जा रहे हैं। अगर आपको इसके बारे में जानकारी चाहिए अधिक तो आप लोकल गाइड भी ले सकते हैं। 25 रुपये का टिकट है, कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। यह है पंचायतन मंदिर, देखिए यह है पंचायतन मंदिर। पंचायतन मंदिर इसलिए कि मुझे लगता है इसमें 4-5 वेदिकाएँ हैं, इसलिए शायद इसे पंचायतन मंदिर कहा जाता है, क्योंकि चारों तरफ से अलग वेदिका और एक बीच में है, इसलिए इसको ऐसा कहा जाता है। और देखिए वहाँ पे भी कुछ मंदिर हैं सुंदर छोटे छोटे, तो अब हम वहाँ चल रहे हैं। ये ज़मीन के नीचे है, लगभग 5 से 6 फीट का नीचे ये ज़मीन के नीचे है, जिससे ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ज़रूर ये खुदाई में मिला होगा। और ये जो स्तूप आप देख रहे हैं साथ में, इसकी परिक्रमा की जाती है। आने वाले श्रद्धालु जो भी इधर आते हैं तो इसकी परिक्रमा करते हैं। देखिए, और अगर इस वीडियो के बारे में आपको विस्तृत जानकारी चाहिए तो my road के चैनल को फॉलो करिए। दूर दूर से लोग इसे देखने आते हैं।
ये परिक्रमा करते हैं जो लोग यहाँ पे आते हैं इस स्तूप की परिक्रमा, और अपने मन में जो भी मान्यता है वो मानते हैं और किसी के साथ बताई नहीं जाती, और मान्यता पूरी होने के बाद एक बार फिर से आ जाता है।